Hello friends, welcome to my channel kitchen Khurana with love Shuv. जब हमें भूख लगी हो और सब्जी बनाने का मन ना हो तो फटाफट फ्राइड राइस बना सकते हैं। तो चलिए आज बनाते हैं Veg Fried Rice. चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें ऐड करेंगे एक से डेढ़ चम्मच cooking ऑयल और इसको गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही गर्म हो जाएगा सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे अदरक बारीक कटा हुआ और इसको सौते कर लेंगे और उसके बाद सब्जियां डालनी स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मैंने ऐड किया है गाजर, इसको भी बारीक काट के ले लिया है मैंने। दो मिनट सौते करेंगे। उसके बाद डालेंगे एक शिमला मिर्च कटी हुई और आधा कप बीन्स बारीक काट के ले लिया है। इनको अच्छे से सौते कर लेंगे। इसको हमने ज़्यादा देर कुक नहीं करना है। अभी मैं ऐड कर रही हूँ स्प्रिंग अनियन, काफ़ी अच्छा फ्लेवर देंगे इसमें। सब्जियां हमने उतनी ही कुक करनी है कि उसमें एक हल्का सा क्रंच बरकरार रहे। अभी थोड़ा सा नमक जाएगा इसमें स्वाद के अनुसार, थोड़ा काली मिर्ची का पाउडर और अभी डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। आप चाहे तो लाल मिर्ची के पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अभी एक से डेढ़ चम्मच सिरका और एक से डेढ़ चम्मच जाएगा इसमें सोया सॉस। इसके बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ शेजवान सॉस एक चम्मच। आप चाहें तो रेड चिल्ली सॉस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इसकी जगह पे। और इसको अच्छे से हमने मिक्स कर देना है। काफ़ी अच्छा सा कलर आ जाएगा इससे। तो सब्जियां हमारी अच्छे से इस वक्त कुक हो चुकी हैं। अभी हम फटाफट से डालेंगे बॉइल्ड राइस, जिसको मैंने ऑलरेडी बॉइल्ड करके और ठंडा करके ले लिया है। तो इसको भी इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। काफ़ी कलरफुल ये हमारा फ्राइड राइस बनके तैयार हो चुके हैं, एकदम खिले खिले हैं। तो इसको बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो ये हमारा Veg Fried Rice बनके तैयार है। ऊपर से इसमें थोड़े से हरे प्याज स्प्रिंकल करेंगे और इसको भी अच्छे से चला के मिक्स कर देंगे। तो ये हमारी Veg Fried Rice की रेसिपी बनके तैयार है। तो चलिए सर्विंग के लिए इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसको भी गार्निश करेंगे स्प्रिंग अनियन के साथ। तो ये Veg Fried Rice हमारे बनके तैयार हो चुके हैं। दोस्तों, आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching my channel. Have a nice day.